Hello everyone, this is Rajan. मान लो ये आपका एक राउंड नंबर था, यहाँ पे यहाँ पे एक राउंड नंबर था, ठीक है। अब जनरली लोग होता क्या है मार्केट में, जब भी कोई राउंड नंबर या कोई इंपॉर्टेंट लेवल मार्केट इस तरह की कैंडल्स के साथ ब्रेक करती है तो बहुत सारे लोगों का सेंटीमेंट उसके साथ जुड़ा होता है। बहुत सारे लोग जाके यहाँ पे क्या करते हैं, बाइंग करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है, बाइंग करना स्टार्ट कर देते हैं। आपको क्या ध्यान रखना है, देखो मार्केट किस तरह मूवमेंट करेगी ये लगभग कोई भी नहीं बता सकता है एग्जैक्ट, ठीक है, कि अब मार्केट नीचे जाने वाली है या मार्केट ऊपर जाने वाली है, लेकिन एक आइडिया आप लगा सकते हो। कैसे लगा सकते हो, सपोज कि इस ब्रेकआउट पे नेक्स्ट कैंडल जो थी आपकी वापस नीचे आ गई। और ये ऐसा नहीं है कि मैं पहली बार आपको बता रहा हूँ, इसे कई बार मैंने वीडियो को मैंने वीडियो में भी बता रखा है, ठीक है। और जिन जो लोग वेबिनार अटेंड करते हैं उनको ये ऑलरेडी पता है कि अगर मार्केट नीचे से आ रही है और अगर कोई इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक करती है तो चांसेस आर वेरी हाई कि वो वहाँ से रिवर्स होती है। एंड वही चीज़ हुई। मैं निफ्टी में ट्रेड प्लान कर रहा था लेकिन निफ्टी में वो मूवमेंट नहीं मिली। अगर निफ्टी का चार्ट देखोगे इसी टाइम ब्रेकआउट पे यहाँ पे, ठीक है, वो मूवमेंट नहीं मिली, यहाँ पे आके थोड़ा सा साइडवेज होगी तो उसका प्रीमियम उतना बढ़ा नहीं। लेकिन बैंक निफ्टी में एक अच्छा खासा प्रीमियम बना हमें। लेकिन बैंक निफ्टी की क्योंकि ये फर्स्ट डे था, क्योंकि इसकी एक्सपायरी हो चुकी थी वेडनेसडे को, तो प्रीमियम थोड़े से महंगे थे, तो थोड़ा सा बाइंग साइड में जाने में थोड़ा सा डिफिकल्ट हुआ नाउ। तो यहाँ पे ट्रैप किया मार्केट ने बायर्स को, वापस नीचे आई मार्केट। अब देखो किस तरीके से मार्केट जो ऑपरेटर है ना वो किस तरीके से रिटेल ट्रेडर का पैसा खाते हैं। अब प्रीवियस डे मार्केट ने दिखाया कि सेल ऑफ आया, मार्केट की गैप डाउन ओपनिंग हुई, पहले बुलिश बनाया मार्केट में, फिर बेरिश बनाया। अब ये जो सिचुएशन है ना, और पूरे दिन मार्केट साइडवेज होगी, ये सबसे डेंजर चीज़ होती है ऑप्शन बायर के लिए। इसमें बहुत सारे ऑप्शन बायर जो है मार्केट में पैसे लूज़ करते हैं। अगर आप चेक करोगे ना, आपका जब भी मैक्सिमम टाइम लॉस हुआ होगा साइडवेज मार्केट में ही हुआ होगा। तो जनरली इस तरह का नेचर मार्केट कई बार जो है बनाती है। देखो मार्केट जो मूवमेंट करती है, ठीक है, up trend, down trend and sideways, ये जो up trend and down trend का ये जो मूवमेंट होता है ये 35 टू 40% ही होता है टोटल, 35 टू 40% मैक्सिमम टाइम, यानी कि 60 टू 60 65% के आसपास जो मार्केट में आपको मूवमेंट मिलेगी वो साइडवेज मिलेगी। क्यों साइडवेज मिलेगी? क्योंकि मार्केट में जो सेलर्स हैं वो सबसे ज़्यादा होते हैं और एक सेलर का पैसा तभी बनता है मार्केट में जब मार्केट साइडवेज टू वॉलेटाइल रहे। अगर मार्केट रोज़ ट्रेंडिंग होगी तो ऑप्शन सेलर के लिए पैसे बनाना थोड़ा सा मुश्किल होगा। तो इस 100% में से क्या करते हैं ऑप्शन सेलर, एक या दो दिन आपको ट्रेंडिंग मार्केट दिखाएंगे ताकि नए ऑप्शन बायर उसमें इंटरेस्टेड हो, एंट्री करें, तभी तो ऑप्शन सेलर पैसा बनाएगा। अब आपस में ऑप्शन सेलर ट्रेड करेंगे तो पैसे थोड़ा ना बनेगा, उनका कोई ना कोई तो बायर चाहिए। तो इस तरह की मार्केट बनना जनरली नेचुरल है, ठीक है। अब देखो इंपॉर्टेंट लेवल मेरे हिसाब से क्या बन रहा है, नीचे की तरफ ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है जो कि 43,600 है और मार्केट ने डेली बेसिस पे इस तरह की कुछ ग्रीन कैंडल बनाई है इस तरीके से, जिसमें हमें ऊपर की तरफ से रिजेक्शन देखने को मिल रहा है। अब ऐसा नहीं है कि मार्केट ऊपर नहीं जा सकती, बेशक जा सकती है, लेकिन उसके लिए चाहिए इसकी एक पॉजिटिव ओपनिंग, पॉजिटिव ओपनिंग या मैं कहूँ गैप अप ओपनिंग। अगर गैप अप ओपनिंग हो जाती है ना तो जितने भी सेलर्स जो बैठे हुए हैं इसमें फिर वो पैनिक आएंगे, मार्केट में आपको ट्रेंडिंग मूवमेंट मिलेगा और ये ट्रेंडिंग मूवमेंट मिलेगा आपको इस लेवल के ऊपर, ठीक है। तो ये भी एक एक्सपेक्टेड है। नीचे की तरफ अगर फ्लैट और गैप डाउन खुलते हैं तो मार्केट निगेटिव है, मार्केट नीचे जा सकती है। इंपॉर्टेंट लेवल है तैंतालीस छः सौ, ब्रेक होता है, एक अच्छा मूवमेंट जो है हमें नीचे की तरफ देखने को मिल सकता है। तो ठीक है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड मत करो। एक अगर आप इस तरीके से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करोगे तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है जो कि है अपना तैंतालीस आठ सौ पचास, तो इसके ऊपर निकलता है चौवालीस हज़ार, चौवालीस हज़ार जो है मेजर रेजिस्टेंस है ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ सपोर्ट है आपका तैंतालीस हज़ार छः सौ, ठीक है। तो बैंक निफ्टी में ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड मत रखना। इसके नीचे अगर मार्केट सस्टेन होती है सेल साइड, इसके ऊपर बाय साइड, बीच में रहती है अवॉइड ट्रेड, ठीक है। नेक्स्ट जो है आपका निफ्टी, निफ्टी भी टोटली साइडवेज थी, तो निफ्टी में भी जो है अपने नीचे के लेवल पे जो कि इसका उन्नीस हज़ार पाँच सौ एक राउंड नंबर है, लेकिन उन्नीस हज़ार पाँच सौ बीस के आसपास इसकी क्लोजिंग हुई है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है। ऊपर की तरफ जो एक इंपॉर्टेंट एरिया है वो आपका ये है उन्नीस हज़ार छः सौ, इसके ऊपर निकलती है तो उन्नीस हज़ार छः सौ अस्सी से सात सौ तक का मूवमेंट जो है निफ्टी में हम देख सकते हैं। नीचे की तरफ अगर ये सस्टेन होती है तो एक अच्छा खासा सेल ऑफ भी हमें नीचे की तरफ देखने को मिल सकता है। अब देखो ये तो हुई चार्ट के बेसिस पे। अब एक साइकोलॉजी बेसिस चीज़ समझो, मैं इसको क्या करता हूँ थोड़ा सा ना बड़ा टाइम फ्रेम करता हूँ ताकि आपको एक साइकोलॉजिकल पॉइंट समझा सकूँ, ठीक है। अब देखो मार्केट किस तरफ मूवमेंट करती है, जिस तरफ सबसे ज़्यादा रिटेल ट्रेडर के स्टॉप लॉस पड़े होते हैं। तो आप क्या करना ना, देखो मार्केट में यहाँ से एक सेल ऑफ आया, मार्केट नीचे आया, ये जब मार्केट यहाँ पे खुला था ना, एक्सपेक्टेड का एक्सपेक्टेड था कि ये ट्वेंटी थाउजेंड को कम से कम टच करे, देन एक अच्छा खासा सेल ऑफ था, लेकिन मार्केट में ऊपर से प्रेशर बना, मार्केट अपने नीचे के लेवल पे यहाँ पे गई है। अब नीचे की तरफ कई सारे गैप गैप जो है अभी भी पेंडिंग है, जैसे एक छोटा गैप हमारा यहाँ पे है जो पेंडिंग है, तो मार्केट में एक्सपेक्टेड है कि ये गैप जो है ये फील हो जाए जो कि चौवालीस हज़ार चार सौ पचास है। देन हमारा नेक्स्ट जो है सॉरी उन्नीस हज़ार चार सौ पचास एंड देन उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास, ये जो है लेवल मार्केट टच कर सकती है। देन ये डिसाइड हो सकता है कि मार्केट ऊपर जाएगी नीचे। क्या मार्केट ऊपर जा सकती है? बिल्कुल मार्केट ऊपर जा सकती है। जैसे मैंने बताया उन्नीस हज़ार छः सौ के ऊपर अगर सस्टेन होती है ये वाले लेवल के ऊपर, तो फिर जो सेलर्स पोजीशन बना रखे हैं वो अपनी पोजीशन से एग्जिट करना स्टार्ट करेंगे। आने वाले दिनों में कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस लाने वाला हूँ, ठीक है, ऑप्शन ग्रिक्स के ऊपर और कैंडल स्टिक्स के भी ऊपर काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, तो आने वाले दिनों में मैं वो डेफिनेटली आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। फिर भी कोई डाउट रहता है डेफिनेटली आप मुझसे पूछ सकते हो। Okay guys, we will meet in next video. Till then good bye, thanks for watching guys.